राइसेन लोक निर्मान विभाग द्वारा नैशनल हाईवे 46 का चौरी करण और सौधिरी करण का निर्मान किया जा रहा है जिसके लागत लगबग 53 करोड रूपे बताई जा रही साती दरगाय शरीफ भूपाल रोड रिछिन नदी के रप्टे से सागर भूपाल तिराय तक पुलिया और डिवाइडरों का भी सौधिरी करण हो रहा है और इसकी लागत 28 करोड रूपे बताई जा रही है आपको बता दे कि वहां के स्तानियों ने मीडिया से चर्चा करते वे ठेकेदारों को ब्रस्टचार के आरूप लगा है उन्होंने कहा है कि दोनों सड़के ब् बन सकती है